नमस्कार डेली अपडेट में आपके स्वागत है आपके साथ हैं जली डेली अपडेट में देखेंगे आप वो खबर जिनका है आपसे सरोखार आई नस्त डालेंगे आज की एहम खबरों का लोगसभा चुनाव को 14 या 15 मार्ट को हो सकता है एलान 7 चरनों में होगा मतदान सुनाव आयुक जल्दी लोगसभा चुनाव की तारिकों की गोशना कर सकता है सुत्रों के मताबिक 7 चरनों में वोटिंग हो सकते हैं सुनेल शर्मा बना चुके हैं, एलक्षिन जितने का रिकॉर्ड इंदिया बुक में दर्जर नाम आब बनेंगे मप्टी, वीज़पीbin विधाइक सुनेल शर्मा, यूपी के साहिबाबाद से विधाइक है, उनके नाम एक रिकॉर्ड दर्जर सुनेल शर्मा, सें योगी और भाजबा मुख्याले पॉंचे और यूपी कόंग्रेस के बड़े नेता है ज़िश मिश्रा जायर से शुरू हो रहे हिए उत्राखंग की चारधाम याच्छा परिवेहन विभाग ने तैस की पहुंचे थे देदा छोटे से सेलून पहुंचकर सेम भजनलाल ने कटवाए बाल इस साधारन इंदाज की हो रही चर्चा वीडियो में बिका नेर में मुख्यमंति भजनलाल के साथ केंदी वर्थी अरजुन में घाल भी नजर आए कहा जा सकता है कि सेम श्रमा इन दिनों व चे मार्ट से मेट्रो ट्रेन दोड़ने लगी और सीम योग्या दित्ते नाथ राजपाल अनंदी वें पतिल ताजमा स्टेशन से मेट्रो ट्रेन को हरचेंडे दिखाएंगे आग्रा मेट्रो के उद घाटन की यूपी मेट्रो डेल कॉर्परेशन नित्यारी पूरी कर दी ह मुबारिकूर के पास ट्रक और वेलेरों की ब्ढ़नत हो गई भूमाफिया से प्रिशान दो बुज़ोर्ग सरकार से मांगी पिस्टल गोली कहा फरमाईश पूरी ना होने पर बनेंगे नकसली वारानसी में भूमाफियाओं से आर्जीज दो बुज़ोर्ग भाईयों ने मुखेबंसी ओगया दितिनाथ को चिठी लिखका आर्जीब पर याद की है मदद ना मिलने पर नकसली बनने की भीचेताव ने दी है केजवाल के 1000 रुपे वाले तोफ़े से महलाओं में खुशी छात्रों में जगी पढ़ाई की उमेद दिली सरकार ने मुखेबंसी महला समान योच्छन के तहत 18 साल से अधिकुम्र की लड़कियों के 1000 रुपे हर महीने देने का अलान किया इस तोफ़े से दिली की महलाई का लोगसभा चुनाओ से पहले गुजरात में बड़ा खेल अर्जुन मौडवाडिया अंब्रीश समेत कई दिगर्स बीजेपी में शामिल लोगसभा चुनाओ से ठीक पहले गुजरात में कॉंग्रेस को बड़ा जटका लगा है कॉंग्रेस से इस्तिपा देने वाले अंब्रीश देर और सीनियर विध्याक अर्जुन मौडवाडिया ने मंगलवार को भाजपक अदामन धाम लिया भारत एक राष्ट्र नहीं हम जे शिर राम कभी नहीं करेंगी सविकार ए राजा ने दिया विवाधित ब्यार बीजेपी ने लगाया आरोप एक्सपर ए राजा के भाष्ट्र को शेयर करती वे बीजेपी नेता आमित मालवय ने लिखा ड्यमकी की तरह से नफरत भरे भाष्ट्र लगातार जारी है उधे निदे स्टारिन के बाद ए राजा है जो भारत की विभाजन की बात करें है जवलपूर में इस पासंचालक नाबालिक वतीजी से करवा रहा था गलत काम थाने में हंकामे के बाद दर्च हुआ रेपकिस जवलपूर में एक हरान कर देने वाला मामला सामने आये जहां एक व्यक्ति नाबाली कुद्राधम काकर दाहिक शोशिन कर रहा था पुलिस ने पीड़िता की शिकायत के बाद मामला दर्च कराकर जान शुरू कर दे बियस्पे नेता की गोली मार कर हत्या आकाश अनंद भड के कहा खराब होती जा रही है हालर बस्पा नेता मेहिंद्र गुपता के नेजी सुक्षा कर्मे अब्दुल मंसूरी ने कहा कि उन्हें मोर्साइकल सवार एक व्यक्ति ने गोली मार दी चुनाओ से पहले योगी सरकार का बड़ा एलान किसानों के लिए खोड़ा خजाना एक और वाधा पूरा कर दिया है किसानों के बिजली बिल्कु सोपरती से छूट दिया जाने कि प्रस्ताव को मंसूरी दे लिए मंजिंदर सिर्षा का इंधिया गठबंधन पर निशाना जिस गरीब का कोई नहीं होता उसका मोधी होता है मोधी का परिवार मुहीम को लेकर वीजे पीनेता मंजिंदर सिंग सिर्षा ने कहा कि देश के 140 क्रोड लोग पीम मोधी के साथ खड़े हैं और यही नारा लगा रहे हैं कि मैं मोधी का परिवार बंसे उडा देंगे वेंगलूरू करनातिक सरकार को इमेल से मिले धमकी बेंगलूरू के एक कैफे में ब्लास्ट के बाद अब करनातिक सरकार को इमेल भेज़ कर पूरी शहर को बमस उडाने की धमकी दी गई है पुलिस इसकी जांच में जुट गई है पुलिस इसके ऍद्था गई हम्ड़ती है अब सोना दी जे जवाब में कॉंग्रस नेता ने दी फ्लाइंकेश राहुल गांदी के यात्रा जब MP के शाजापूर से गुज़र रही थी उस समय बीजेपी कार करता राहुल गांदी के सामने मोधी मोधी के नारे लगाने लगे जब राहुल उनके पास गए तो उन्होंने कॉंग्रेस नेता कॉालू दिये और बदले में सोना देने की मांगी MP में दल दला देने वाली घटना साथ लोगों ने पत्नी से छेट-छाड कर पिचा पती ने दो बच्चों के साथ कर ली खुद खुशी मृतक ने सुसाइड नौट में लिखाया कि तीन वहीं ने पहले पत्नी नैनी बंजारा के साथ गाव की ही राजु कालू, सोनू, गीता बाई, नोजिबाई, लीला बाई, गौविंदर ने मार पी टोट शेट खानी की थी इन समी लोगों को अपनी और बच्चों की मौत का जिम्यदार ठेराया, मृतक ने अपनी सुसाइड नौट में पुलिस से मांग की है कि आरुप्यों को फांसी की सजा मिले। डेली अपडेट में आज के लिए फिलाले तहीं तब तक के लिए बने रहे हमार साथ देखते रहे हैं जन से तुनियोज, जन से सरोकार